Hello everyone, welcome to my channel Anu ki Pyari family. Friends कैसे हैं? I hope सब अच्छे होंगे। और ये है मेरा हस्तिनापुर का व्लॉग टू। तो व्लॉग वन में मैं आपको दिखा चुकी हूँ कैलाश पर्वत, जो कि हमारे हस्तिनापुर नगरी में है, जैनियों का प्रसिद्ध मंदिर है, मंदिर है। और उसके बाद यहाँ पर तीन पोर्शन, जैसे कि मैं बता चुकी हूँ, हस्तिनापुर उत्तर प्रदेश राज्य में मेरठ शहर के नज़दीक है और गंगा के किनारे बसा हुआ है। तो इसके बारे में सभी पता है, महाभारत काल से जुड़ी है, महाकाव्य के मान के मतलब महाकाव्य माना जाता है हमारा जो है। और यहाँ पर जो है कौरव पांडव की जो नगरी थी वो यहीं से स्टार्ट हुई थी, उनका सब कुछ। लेकिन आज हमारा यहाँ जैनियों का जो जैन धर्म का जो है मंदिर यहाँ पे बन चुके हैं। तो है तो हमारी हस्तिनापुर नगरी ही। और यहाँ पर कैलाश पर्वत है, सुमेरू पर्वत है और यहाँ पर है अष्टपद जम्बूद्वीप है। तो कैलाश पर्वत का वर्णन मैं आपको करा चुकी हूँ, आपको दिखा चुकी हूँ पहले भी। और अब जो है यहाँ पर है सुमेरू पर्वत है। और देखो कलाकृति तो ऐसी है कि क्या बताएं, बस मतलब अविश्वसनीय है, शब्द नहीं है, शब्द है मतलब हम लोग के पास शब्द नहीं है, इतनी सुंदरता है यहाँ पर, इतना प्यारा बनाया हुआ है कि अगर आप लोग आओ तो मतलब मैं तो मैं तो खैर अपनी कह रही हूँ कि अगर मैं यहाँ आऊँ और ना देख के जाऊँ तो ऐसा हो ही नहीं सकता। बच्चों के लिए भी देखो क्या शेरावत हाथी क्या घूम रहे हैं। और ये लोटस टेम्पल है, अभी आपने देखा था, इसकी कलाकृति बिल्कुल कमल के फूल जैसी है, जैसे हमारे यहाँ दिल्ली में है ना लोटस टेम्पल, जस्ट उसी की तरह है इसकी आकृति भी बिल्कुल। और ये सब मंदिर अभी फ़िलहाल बंद है अंदर से, अदरवाइज़ मैं अंदर से दिखाती आप लोगों को, पर कभी फिर मौका मिलेगा तो ज़रूर दिखाऊंगी मैं आप लोगों को अंदर से भी। और मंदिर बहुत सुंदर हैं, एक दो मंदिर नहीं है, बहुत सारे हैं, गिनती नहीं की जा सकती, इतने सारे मंदिर हैं। अगर सोचे तो कहाँ से शुरू करें कहाँ से नहीं। और दिगंबर जैन बड़ा मंदिर है, यहाँ अष्टपद है, कर्ण मंदिर है, कैलाश पर्वत है। कैलाश पर्वत मैं आपको दिखाई चुकी हूँ ऑलरेडी, ठीक है। सुमेरू पर्वत है, सुमेरू पर्वत भी अपने में एक अलग ही छटा है उसकी। और छोटा है लेकिन अच्छा है, बहुत सुंदर है और बहुत ही प्यारा है। और यहाँ पर जैन मंदिर के ही, जैन जैन दिगंबर जैन जो है उनका ही मंदिर है ये, उन्होंने ही बनवाए हैं। बहुत ही श्रद्धा है लोगों की यहाँ पर। देखो कितनी सुंदर कलाकृति है। और कहते हैं कि भगवान आदिनाथ ने ना अपना राज्य त्याग दिया था और तपस्वी जीवन में प्रवेश कर लिया था। तो उन्होंने जब तपस्वी जीवन बहुत अच्छी तरह से निभाया भी था और साल भर के बाद वो फिर यहाँ पर आ गए थे। और जो कैलाश पर्वत मैंने आपको बताया था पहले पर्वतमालाओं में स्थित था, क्योंकि ये पहले हस्तिनापुर पर्वतमालाओं में चेंज हो गया था। तो उसके बाद फिर यहीं पर आकर उन्हें उन्होंने जो है अपना ये मंदिर का निर्माण करवाया था कैलाश पर्वत।
और यहाँ पर ना अगर एक चीज़ और है यहाँ पर, वैसे तो मंदिर ही है फ़िलहाल तो, लेकिन मैं अभी आगे को लेके चलूँ तो अभ्यारण्य भी है यहाँ पर हस्तिनापुर में, बहुत सुंदर सुंदर नेशनल पार्क है यहाँ हस्तिनापुर में, बहुत चीज़ें हैं देखने को। और शैवपुर में स्थित जो एक धर्म सिंह गुरुदेव भी है। और अष्टपद तो बहुत ही सुंदर है यहाँ पर। अष्टपद मैंने अभी नहीं दिखाया आपको, अष्टपद मैं दूसरी वीडियो में दिखाऊंगी आपको। लेकिन यहाँ पर देखो, यहाँ फ्लावरिंग इतनी सुंदर है, हर तरह का फूल है यहाँ। और गुलाब की तो जितनी भी वैरायटी मेरे हिसाब से हिंदुस्तान में होंगी वो सब वैरायटी यहाँ पर हैं गुलाब की, एक दो नहीं हर तरह का। और हर चीज़ की, हर चीज़ को इतना तरीके से बारीकी से किया गया है। देखो ये कि नया मंदिर बनने लग रहा है, बहुत सुंदर बन रहा है ये भी, ऐसी बात नहीं है। जब बनकर तैयार होगा तो शायद ये भी कुछ अलग ही लगेगा, क्योंकि सारे ही मंदिर एक से बढ़कर एक है। ये है ध्यान मंदिर, और ये सिर्फ नाम के लिए ध्यान मंदिर नहीं है, मैं खुद इसमें जाके बैठ चुकी हूँ। इसमें ना इतना ऐसे हो जाता है जैसे ना बिल्कुल दुनिया से बिल्कुल विरक्त हो जाते हैं, और यहाँ आके बैठने के बाद ना भूल जाते हैं कि हम इंसान भी हैं। बिल्कुल शांति, इतनी शांति रहती है ना कि मन बिल्कुल जो भटकता भी होगा ना वो भी यहाँ आके बिल्कुल एकदम एकाग्र हो जाता है। बिल्कुल शांति से बैठते हैं। और एक जैसे कहते हैं ना चीं चीं की आवाज़, वो भी इवन एक पंखे तक की भी आवाज़ नहीं आती इसमें यहाँ पर। पता नहीं क्यों इस तरह का बनाया हुआ मंदिर है ये, किसी के सांस लेने तक की भी आवाज़ नहीं आती, इतना शांति कुछ अपने आप ही आ जा होती है जब इसमें अंदर एंट्री करते हैं। और सच में आज तो मैं रह गई यहाँ क्योंकि ओपन नहीं था तो मैं नहीं जा पाई अंदर, अदरवाइज़ मज़ा बहुत आता है इसमें और मन लगता है बहुत ज़्यादा। और बच्चों के लिए भी बहुत चीज़ें बनी हुई हैं यहाँ पर, ऐसी बात नहीं है कि सिर्फ मतलब बड़े अगर आते हैं तो बच्चे ऐसे ही रह जाए, बच्चों के लिए बहुत चीज़ें हैं यहाँ पर, बहुत सारी चीज़ें हैं खेलने खिलाने के लिए। और एक वाटर पार्क करके भी है कुछ, वो सुमेरू पर्वत के बीच में है, क्योंकि वो बहुत बड़ा था। कई बार ऐसे बताते हैं कि जो सुनने में आया कि मतलब यहाँ पे ऊपर लोग चढ़ जाते थे ऊपर तो गिरने का चांस हो जाते थे, तो इसलिए सुमेरू पर्वत को उन्होंने कवर कर दिया। और उसके बीच में मतलब बोटिंग होती है, वो पार्क वो है वाटर पार्क टाइप का बना दिया बीच में को, और उस पर बोटिंग होती है, लोग खूब इंजॉय करते हैं उसमें भी। और देखो यहाँ पर बच्चे इंजॉय कर रहे हैं। जब हम भी बच्चों के साथ आए थे तो हमारे बच्चों ने भी खूब इंजॉय किया था। आपकी बार बच्चे नहीं हैं मेरे साथ, पर यह है कि औरों को देख के भी बड़ा अच्छा लग रहा था। देखो कितने सब तरह के झूले हैं यहाँ पर बच्चों के लिए, तो बहुत चीज़ें हैं, सभी चीज़ों की व्यवस्था की गई है यहाँ पर। ऐसी बात नहीं है कि सिर्फ बड़ों के लिए है, बड़े अपने मनोरंजन करते हैं, चीज़ों को देखते हैं, मंदिरों को देखते हैं, उनकी सुंदरता को, क्योंकि अभी छोटे बच्चे इस चीज़ को नहीं समझ पाते, तो उनके लिए कुछ और चीज़ें हैं यहाँ पर देखने के लिए। पर काफ़ी चीज़ें हैं जो दिखाई हैं, और बाकी देखने दिखाने की चीज़ है सभी यहाँ पर, ऐसी नहीं है। बाकी बहुत सुंदर लगता है देखने में। और देखो हर जगह मतलब ऐसे दिखाया ना, थोड़ी सी भी जगह ले जाओ वहाँ भी बहुत सुंदर है। ये मैं बाहर एंट्री कर देखो बंदर कहाँ घूम रहे हैं, ऐसे घूमते रहते हैं आम इंसान की तरह। ये है देखो ये है सुमेरू पर्वत का, ये बिल्कुल क्लोज है, ये बंद किया हुआ है। और अब हम आ रहे हैं वापस घर की तरफ को, तो मैंने सोचा क्यों ना मैं आपको दिखा दूँ थोड़ा सा। ये हमारे पुराने मंदिर हैं, यहाँ जब स्टार्टिंग थी 1975 के बीच में तो इस तरह के मंदिर बनने शुरू हुए थे स्टार्टिंग में, जैन मंदिर जो थे। उसके बाद ये बड़े बड़े मंदिर बने हुए हैं, अष्टपद और कैलाश पर्वत और सुमेरु जम्बूद्वीप बना है। उससे पहले ये बने थे इस तरह के मंदिर ये सारे। यहाँ पर थोड़ी धर्मशालाएँ वगैरह है यहाँ पर। और क्योंकि ये हस्तिनापुर है तो स्वाभाविक है कि हस्तिनापुर नगरी का कुछ ना कुछ तो मिलेगा यहाँ पर। तो अभी इतने तो मतलब मंदिर वैसे तो नहीं है, लेकिन द्रौपदी घाट है और जहाँ पांडव की पूजा होती थी, शनि मंदिर है, वो सब इस जंगल के बिल्कुल बीच में है। और कभी जाऊंगी दोबारा तो मैं वीडियो ज़रूर बना के लाऊंगी, आपको दिखाऊंगी ज़रूर, क्योंकि जब मैंने इतना दिखाया तो वो वीडियो भी दिखाना ज़रूरी है कि द्रौपदी घाट है, एक गुफा है यहाँ पर जहाँ पर उन्होंने तपस्या की थी। और द्रौपदी घाट के जस्ट थोड़े से आगे है एक शनि मंदिर, जहाँ पे शिव भगवान की जो शिवलिंग है बहुत सालों पुराना बताते हैं कि बताते हैं कि वहाँ पर जो है जो पांडव थे वो पूजा करते थे और जो द्रौपदी थी वो स्नान करने के बाद वहीं पर जाती थी पूजा करने के लिए। तो ये सारा जंगल है अभी, लेकिन आने वाले टाइम में देखो शायद इसकी कुछ अलग ही कहते हैं कि रौनक होगी। यहाँ पे जो हमारे महाभारत कालीन जो चीज़ें हैं वो पता चल जाएंगी। देखिए ये है नदी, अभी तो पानी नहीं है क्योंकि बरसात वगैरह आएगी ना तो इसमें पूरा फ्लो के चलेगी ऊपर तक, लेकिन अभी ये थोड़ा पानी है इसमें। और ये सारा जंगल हस्तिनापुर का ही है। तो फ्रेंड्स I hope मेरी वीडियो आपको अच्छी लगी होगी, तो लाइक कमेंट शेयर ज़रूर कीजिएगा। जो नए वैसे चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा।